सब्सक्राइब कीजिए इन्फो गुरुदेब चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आपको मिलते रहेंगे हमारे वीडियोज के नोटिफेकेशन सबसे पहले ये विल्कुल फ्री है नमस्कार दोस्तो वुलायम सिंग यादब का जन्म 22 नौंबर 1949 को ग्राम सेफ़ाई इटावा उत्रप्रदेश में हुआ था यह एक भारती राजनेता है जो उत्रप्रदेश से तीन बार मुख्यमंत्री पक्यन सरकार में एक वार अच्छा मंत्री रह चुके हैं बरत्मान में यह भारत की समाजबादी पार्टी के अधक्ष हैं इनके पिता का नाम सुदर सिंग वा माता का नाम मूर्ती देवी था वुलायम सिंग यादब के पिता एक किसान थे वुलायम सिंग अपने पांच भाई बहनों में अतन सिंग से छोटे वावैराम सिंग, एक कुस्ती प्रत्योगता में प्रवावित करने के पश्चाद नहीं नहतु सिंग की परंपरागर दानसवा सीट जस्वन नगर से अपना राजिदी सबस्रू किया, राजिद में आने से पूर्य मुलायम सिंग आगरा बिष्ट विद्याले से शनातको उत्तर एहमे बाद जेन इंटर कॉलेज करेल मनपुरी से बीटी सी करने के बाद कुछ दिनों तक इंटर कॉलेज में अध्यापन कारवी कर चुके हैं, मुलायम सिंग उत्तर भारत में बड़े समाजबादी किसान लेता हैं, एक साधारण किसान परवार में जम लेने बाले मुलायम सिंग ने सरस्ट में पहली बार विदान सबा की सदस्द चुनिये गए, 1992 में उन्होंने समाजबादी पार्टी बनाई, बेकरम से 5 दिसंबर 1989 से 24 जिनबरी 1991, 5 दिसंबर 1993 से 3 जुन 1996 और 29 रकस 2003 से 11 मई 2007 तक उत्तर प्रदेश के मुख्यमती रहे, इसके अतिक्त वेकें सरकार में रच से नेता जी कहती है, 2012 में मुलाइम सिंग की पार्टी समाजबादी पार्टी को उत्र प्रदेश के बिदान सबा चुनाओं में बहुमत मिला, उत्र प्रदेश की जंता ने नेता जी के विकास कार्यों से प्रावित होकर उनको सरकार बनाने का जन्मत दिया, लोगपरी नेत समाजबादी पार्टी के दूसरे लोगपरती नेता अखिलेस यादब को उत्र प्रदेश का मुख्यमति उनाया, अखिलेस यादब मुलाइम सिंग यादब के पुत्र हैं, समाजबादी पार्टी के नेता मुलाइम सिंग यादब पछे तीन दसक से राजनीति में सक्री है अपने रायनीतिक गुरू नाथू सिंग को मैनफुरी में आयूत एक खुस्ति प्रतियोगता में प्राईद करने के फश्चाद बुलाहिम सिंग नाथू सिंग के प्रबरागित बिधान्सवा छेत्र, जस्मन्नगर से ही अपना रायनीतिक सफर शुरू किया था बुलाहिम सिंग यादव जस्मंदगर और एटावा की सहकारी बेंक में निदेशक भी चुने गए थे विधान सवा चुनाव में भी जीते थे विधाय का चुनाबी सोसिलिस्ट पार्टी और फिर फ्रजा सोसिलिस्ट पार्टी चड़ा इसमें उन्हें बिजय प्राप्त की थी स्कूल के अध्यबनकार से स्थीपा दे दिया था पहली बार मंत्री बनने के लिए मुलाहिम सिंग यादव को 1977 तक का इत्यार करना पड़ा 1996 में मुलाहिम सिंग यादव 11 लोकसवा के लिए मेनपरी लोकसवा छित से चुने गए थे और उस समय जो सिंग्त मौर्चा की सरकार बनी थी उसमें मुलाहिम सिंग भी सामिल थे और देश के रच्छावंत्री बने थे यह सरकार बहुत लंबे समय तक तो नहीं चली थी मुलाहिम सिंग यादव को प्रणामित्री बनाने की बात भी चली थी प्रणामित्री पत की दोड़ में वो सफसे आगे खड़े थे किन्त उनके सजाती ने उनके साथ नहीं दिया लालू प्रणाद यादव और सरत यादव ने उनके इरादे पर पानी फेर दिया इसके बाद चिनाव हुए तो मुलाहिम सिंग संबल से लोक सबावें बापस लोटे असलमें वो कन्नों से भी जीदे थे किन्त उहां से उन्होंने अपने बेटे अख्ले स्यादव को सांसत बनाये था तो दोस्तो आपको नेता जी की जो जीवनी है वो कैसी लगी है अगा अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राब करें जय हिंद जय भारत वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें, सेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना नह भूलें और हाँ दोस्तो अगर आपके पास कोई सवाल ये सुजाब है तो कमेंट बॉक्स में जरू लखें धन्यवाद, जैहिंद, जैहारत